प्रति बिशेश आग्रही बन जाती है, ज़र सब के प्रति वहाँ सामान रूप से वातसल्य रखती है, सब के प्रति वहाँ सुभ चिंतन रखती है, लेकिन किसी बच्चे में कुछ बिशेश्ता है, इस बिशेश्ता के साथ कहीं पर उसका ज्यादा अनुराग हो जाता है, ऐ ख्यान दें एक बात तुमिस्चित है कैसा भी बच्चा हो मा कभी नहीं छोड़ती है मा उसको अच्छा देखना चाहती है अच्छा देखने के लिए वह कभी-कभी अनुष्ठान भी कर आती है कभी-कभी भगवान के सामने खड़ा होकर प्राथना भी करती है सब तरह से अपने बच्चे को शुखी और समृद्ध देखने की लालसा रखती है आज हम स्री मद्देवी भागवत की कथा में प्रवेश करने से पहले इस सत्य को समझ सके हमारी जीवन की जरूरतें जीवन में जरूरतों के साथ चलते हुए प्रतिकूल प्रशंगों की बेवस्थाएं प्रतिकूलताएं उन सब को अगर कोई दूर करता है सहस्ता से तो जिस तरह से संसार की मा है उसी तरह से ये मा आज भी और आने वाले कल के संतानू के लिए भी अपने आप में सुव है दुर्गा सब्सती में एक बहुत फल की चर्चा हुई शुरुतम हरति पापानी तथा रोग्यम प्रयाक्षती जो दुर्गा सब्सती के पाठ को खुद कर ले तो बड़ी अच्छी बात है अगर सुनता है तो भी कहा उसको आरोग्य मिल जाता है पाप दूर हो जाता है पाप नश्ट हो जाते हैं सुरुतम हरति पापानी तथा रोग्यम प्रयाक्षती इसी के साथ नंदते चकुलंकुंसाम मम माहात मिस्रिन वताम देवी ने कहा है मम माहात मिस्रिन वताम मेरी माहात मिकत्ःओं का जो एक दुर्गा सबसती का चरित्र है उसका जो पाठ करता है या स्रंवन करता है उसकी जो पीडियां है उसका जो पीडियों अर्थात कुल में आने वाली संताने हैं वे भी सम्रिद रहती हैं आनन्दित हुर रहती हैं ऐसी उस माता की जो महिमा मही करपा है उस कर्पा को आत्मसाथ करने पाने के लिए हम अपने आपको स्रधा से संदिष्ठा से और भाव से अपने आपको पात्र बनाए और इसी के साथ स्रीमत देवी भागवत की कथा में हम प्रविश करने दा रहे ही सब्से पहले उस मा का महिमा में जो स्वरूप है उसको बताया गया है मंगला चरण में श्रष्टव या सर्गरूपा जगदवन विधो पालनी आचरोत्री शंधारे चाप यश्या जगदिदमखिलं क्रीडणं या पराख्या पश्यंती मध्यमाथो तदन भगवती वैखरी वर्न रूपा शाष्मध्वाचं प्रशन्ना विधिहर गिरिशा राधितालं करोत्रूप इस संसार की पुत्पत्ती में जो स्वयम कारण रूपा है स्वयम संसार का स्रदन करती है जिस तरह से मा एक बच्चे को जन्म देती है और जीने के लिए आवश्यक साधन भी वह जुटा लेती है और अपने बच्चे की गुशल्टा के लिए सब तरह से रक्षा की व्यवस्था करती है उस तरह से बिश्व माता माता के दो रूप है वह जब बच्चे को इस ने हैं देती है तो उसका बड़ा मधुर रूप है लेकिन जब बच्चे को कोई नुक्सान पहुँचाना चाहता है आपके बच्चे को कोई पीड़ा देना चाहे तो वह माता कठोर हो जाती है खुरूर बन जाती है अगर आपके बच्चे को जिस किसी ने गोद लिया उसके हाथ से वा फिशल जाए तो आप कहेंगे कि चलो हो सकता हो जाता है दूसरी बार गोद लिया दूसरी बार फिर से उसके हाथ से बच्चा आपका फिशल जाए आप की आखे टेड़ी होने लगेंगे फिर भी थोड़ा सरम संकोच से आप सहन कर लेंगे तीसरी बार अगर आपकी नजर में फिर यही दिखाई पड़ा कि आपके बच्चे को गोद लिया और वो जमीन पर गिर पड़ा तब आपकी उस समय सहन करने की जो सीमा है वाट तूट जाएगी आपके अंदर एक आक्रोश और क्रोद जागर्त हो जाएगा ध्यान देगा आपको अगर ये लग जाए कि सामने वाला गोद में लेने के साथ बहाना कर रहा है कि हाथ से फिसल गया इसका इरादा ही ऐसा है कि बच्चे को चोट लगे बच्चा गिर है तो आपकी उस समय मान सिकता क्या होगी आप उसमें क्रूर बन जाएगी ध्यान देना माता के दो रूप है एक तो है शकारातमत पाजिटिव और दूसरा है निगेटिव जब वहाँ इसनेह में होती है तो उसकी आँखों की ममता वात्सल्य बन करके उसकी आँखों और हर्दे से चलकती है लेकिन जब उसकी लिए कोई बिगहातक होता है उसको कोई नुकसान पहुँचाने वाला होता है तो इसी के साथ वह उग्र बन जाती है ध्यान देना जब वहाँ इसनेह भाव में है स्रदन के साथ है निर्मार के साथ है तब वह त्रपुर सुंदरी है और जब किसी विपरित बल को सासित करने के लिए उसको दंडिक करने के लिए है तब वह निग्रह करने के साथ काली के रूप में है इसी बात के साथ दो प्रकार की शक्तियां हैं दो प्रकार के उसके रूप हैं शक्ति एक ही है लेकिन दो रूप है जब वहाँ संदक्षण के रूप में है तो ध्यान देना में संदक्षण में आपके जो भी होता है आप उसको सुन्दर देखना चाहते हैं आप जिसका भी सुब चाहते हैं जिसका भी आप विकास चाहते हैं उसमें अब सुन्दरता भी देखना चाहते हैं लेकिन वह सुन्दरता ठीकेगी कैसे है जब तक आपके पास जीने के परयाप्त साधन नहीं होगे जीने के परयाप्त साधन के बिना आपका जीवन सुन्दर कैसे रह सकाईगा ध्यान देना जीने का जो परियाप्त साधन है उसी का नाम में सम्रिध्धी इसलिए हर मां अपने बच्चे को अपनी संतानों को सुन्दर और सम्रिध्ध देखना चाहती है सुन्दर और सम्रिध्ध देखने का ही मर्म इस महात्मे के पर्थम इसलोग में बताया गया है जो स्रश्टी के संदर्भ में उत्पक्ति रूपा है कारण रूपा है और जो पालन के संदर्भ में पालन करने वाली है और इसी के साथ जो बिपरीत बल है उसको नश्ट करने के लिए जो रौद्र रूपा है इसी को बिशेश रूप से समझाने के लिए कहा जो जगत की उत्पक्ति में कारण है और इसी के साथ जन्म के साथ चलता हुआ जीवन और जीवन की कहानी का अंत है मरत्यु में इस संसार को ही लक्ष बना करके बताया कि संसार जिसकी इच्छा से जन्म लेता है और संसार चलता चलता जहां संधार को प्राप्त हो जाता है उस संधार के भी अधिश्ठात्री वही है इस तरह से ये संसार उसकी ही इच्छा से जन्म देने में सहायक, ब्रह्मा और इस संसार को पालन करने की भुमिका में भगवान विश्णून और संसार को संधार करने की भुमिका में भगवान शंकर को जो रुद्ध रोख देती है ऐसी वह हमारे आपके अंतर जीवन में विच्छी पिवी है हमारा आपका जीवन किस से चल रहा है वाप ब्यापारशे वानी से वानी आप हम सब बोलने के साथ ही तो चल रहे हैं आप से पूछा जाए कहां जा रहे हो तो कुछ न कुछ गंतब तो होगा और आप से पूछा जाए कि किस लिए जा रहे हो तो आप कहेंगी ये काम है किसी काम को पूरा करने के लिए आप कहीं पर जा रहे हैं ध्यान देना तो आपको भासा का प्रेव करना पड़ेगा कि नहीं करना पड़ेगा अगर आप ऐसा भी देख सकते हैं एक गुंगा ब्यक्ति जो बोल नहीं पाता है वा भी कहीं जाता है तो इसारे से बात करता है इसारे से बात करता तो है लेकिन वा आपकी बात को सुनता है ध्यान देना सुनने के साथ वा सब्द के पीछे कोई न कोई अर्थ है सब्द सुनने के साथ वा सब्द के अर्थ का अनुशंधान करता है लेकिन बोल नहीं पाता तो इसारों से अपनी बात को समझाता है ध्यान दे अपनी बात को समझाता है आप हम सब जीवन में अपनी अपनी बातों के साथ ही तो चल रहे हैं अपनी अपनी बातों के साथ चल रहे हैं इनी बातों को यहाँ पर वैखरी मध्यमा पश्यंति और परा चारवारी के रूप में जो हमारे आपके अंतर जीवन में समाहित होकर के आप सब को चला रही है ऐसी उस महासक्ति को हम नमन करते हैं और उस महासक्ति के साथ ही एक बात यहां और बताने जा रहे है